नमस्कार, मैं हूं राहुल शर्मा, आप देख रहे हैं SPN9news। स्वागत है आप सभी का आज की इस बड़ी खबर में। बड़ी खबर की शुरुआत कांग्रेस पार्टी के पूर्व अध्यक्ष राहुल गांधी से। कांग्रेस पार्टी के पूर्व अध्यक्ष राहुल गांधी की फर्जी वीडियो क्लिप को जिस तरह से बनाया गया और उसे जनता के सामने पेश किया गया, इस पूरे मामले में zee news के एंकर रोहित रंजन पर अब कांग्रेस पार्टी ने हल्ला बोल दिया। रोहित रंजन के खिलाफ कांग्रेस पार्टी ने न सिर्फ हल्ला बोला है बल्कि ये भी कहा गया है कि उन्हें जेल की सलाखों के पीछे भेज दिया जाना चाहिए। रोहित रंजन की गिरफ्तारी के वक्त देखने को मिला कि किस तरह से छत्तीसगढ़ पुलिस और यूपी पुलिस आपस में भिड़ती नजर आई। इन सब के बीच कांग्रेस पार्टी के नेताओं का यह कहना है कि आज मीडिया सीधे तौर पर बिक गया है। उनका यह कहना है कि आज सत्ता पक्ष के हाथे हाथों में मीडिया एक कठपुतली की तरह रहकर काम कर रही है और ऐसे में ऐसे एंकर को सबक सिखाना जरूरी है। दरअसल रोहित रंजन ने राहुल गांधी के उस वीडियो को न सिर्फ तोड़ मरोड़ कर पेश किया बल्कि राजस्थान में जो घटना घटी थी, जो जो हमलावर थे, उनसे राहुल गांधी के संबंध को जोड़ने की कोशिश की गई। दरअसल देखने को मिला कि वायनाड में राहुल गांधी के ऑफिस को तोड़फोड़ मचाई गई थी। इस पर राहुल गांधी ने जिन लोगों ने तोड़फोड़ मचाई उनको माफ कर दिया और उन्होंने कहा कि ये आ, बच्चे हैं, इनको माफ कर देना चाहिए। तो ऐसे में उस बात को रोहित रंजन ने राजस्थान में जो घटना घटी थी कन्हैया लाल के साथ, उसको वहां पर मर्ज कर दिया। उसके बाद कांग्रेस पार्टी ने सीधे तौर पर इसका विरोध करना शुरू कर दिया और zee news के एंकर रोहित रंजन के खिलाफ मामला दर्ज किया गया। छत्तीसगढ़ में पुलिस ने इस मामले को दर्ज कर लिया और छत्तीसगढ़ पुलिस, जी हां, वहां से उत्तर प्रदेश में रोहित रंजन को गिरफ्तार करने पहुंची थी, लेकिन उससे पहले यूपी पुलिस ने रोहित रंजन को गिरफ्तार कर लिया। हालांकि कांग्रेस लगातार रोहित रंजन पर हमलावर है और उनका कहना है कि रोहित रंजन को कई सालों के लिए जेल के पीछे डाल देना चाहिए ताकि वो इस तरह की बात कभी ना करें या इस तरह से झूठी झूठा काम या झूठा वीडियो ना बनाए। आज के लिए इतना ही, आपसे फिर दोबारा मुलाकात होगी, तब तक के लिए इजाजत दीजिए, नमस्कार।